बच्चों आज के वीडियो में हम जो कवर करने वाले हैं वो कवर करेंगे अवतल गोलीय पृष्ठ के अपवर्तन का सूत्र, ठीक है। तो इसके अपवर्तन का सूत्र हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। तो सबसे पहले डायग्राम बनाते हैं और डायग्राम बनाना मैं आपको सिखाता हूँ, उसके बाद हम लोग आगे की derivation को करेंगे, ठीक है। तो देखिए अवतल गोलीय पृष्ठ पर बनाना है तो सबसे पहले हमें एक गोलीय पृष्ठ बनाना है जो कि अवतल होगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, गोलीय पृष्ठ बनाते हैं। यहाँ पर ये है हमारा अवतल गोलीय पृष्ठ, ठीक है। इस साइड में इसके सघन माध्यम है, ये इस तरीके से यहाँ पर जो है ये सघन माध्यम है, मैं इसको लिख देता हूँ, ये है सघन माध्यम, ठीक है दोस्तों। अब देखो क्या है यहाँ पर, अब हमारे पास इस साइड में, यहाँ पे पहले मैं मुख्य अक्ष खींच लेता हूँ, ये हमारी मुख्य अक्ष की रेखा है जो कि इस तरीके से जा रही है, और ये जो है ये हमारा विरल माध्यम है, ठीक है, ये विरल माध्यम है और ये सघन माध्यम है। ये बात क्लियर है ना एकदम, ठीक है। इसको हम बोल देते हैं एन वन और इसको कह देते हैं एन टू, ठीक है। अब देखो सपोज कीजिए, देखिए डायग्राम कैसे बनाना है, बहुत अच्छे से बहुत बढ़िया तरीके से समझना, ठीक है। अब देखिए सपोज करो वस्तु जो है वो यहाँ पर रखी हुई है इस ओ पॉइंट पर, ठीक है, और यहाँ से एक प्रकाश की किरण इस तरीके से चलना स्टार्ट करती है, यहाँ तक जाती है, ठीक है। अगर ये आगे जाएगी तो कुछ इस तरीके से आगे बढ़ेगी, ठीक है। और यहाँ से मैंने एक लंब डाला है इस तरीके से, ये हमने यहाँ से एक लंब डाल दिया है, और ये जो पॉइंट है इसका पी पॉइंट है, यानी इसका ध्रुव है। अब यहाँ पर इस पॉइंट को हमने नाम दे नाम दे देंगे, चलो अभी देंगे नाम। और इसका जो प्रतिबिंब बन रहा है वो प्रतिबिंब यहाँ पर कुछ इस तरीके से बन रहा है, ऐसे करके। यहाँ पर ये एक आई है, यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बन रहा है। अब इसके वक्रता केंद्र की अगर बात करें यहाँ पे, तो सपोज कीजिए यहाँ पर इसका वक्रता केंद्र है, मान लीजिए यहाँ पे हमने मान लिया इसका एक वक्रता केंद्र है इस तरीके से, इसको हमने सी से डिनोट कर दिया, ठीक है। ये बात बिल्कुल क्लियर है। अब देखो मान लेते हैं ये जो एंगल है ये एंगल अल्फा है, ठीक है, और ये जो एंगल है ये बीटा एंगल है, ठीक है।
और यहाँ पर जो एंगल है इसको हमने कह दिया गामा एंगल, ठीक है। ये सारी बातें क्लियर है। यहाँ पर ये जो सी से जा रहा है हमारा, इसको हम लंब भी बोल सकते हैं। इस तरीके से ये हमने एक लंब डाला है, इस पॉइंट को हम बोल रहे हैं ए पॉइंट। ये बात बिल्कुल क्लियर है यहाँ तक। अब देखिए ये जो सी पॉइंट से हमने लंब डाला था, अब हमने एक अपवर्तन में पढ़ा था कि जो आपतित किरण होती है और जो अभिलंब होता है, उन दोनों के बीच के एंगल को हम क्या बोलते हैं, आई बोलते हैं, ठीक है। इसको हमने बोल दिया आई। और ये जो क्या है, अपवर्तित किरण है, ठीक है, क्योंकि ये आई बन रहा है यहाँ पर, तो अपवर्तित किरण और यहाँ पर ये है अभिलंब, तो अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच का जो एंगल होता है उसे हम कहते हैं आर एंगल. ये हम पढ़ चुके हैं पहले ही ऑलरेडी, तो एकदम कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इतना समझ में आ गया होगा। अब ये जो हमने एक पॉइंट माना है यहाँ पर एम, ठीक है, तो ये आ, जो हमने यहाँ से एक लंब डाला था ए पॉइंट से, और ये जो ए पॉइंट है बहुत ही क्लोज है, ठीक है, ये जो आपका अवतल गोलीय पृष्ठ है इसके बहुत क्लोज है ये पॉइंट। तो यहाँ से जो हमने लंब डाला था इसकी ऊंचाई हम मान लेते हैं स्मॉल एच, ठीक है, ये बात यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए दूरियों को मेंशन करते हैं। अब दूरियों को कैसे मेंशन करेंगे, सारी दूरियाँ क्या होती हैं, ये जो अवतल गोलीय पृष्ठ है इसके ध्रुव से मेंशन की जाती हैं। तो आप गौर से देखिए, ये इसका वक्रता केंद्र है और ये इसका ध्रुव है। तो वक्रता केंद्र से ध्रुव तक के बीच की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं और इसे हम कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। ये बात क्लियर है, ठीक है। और अब गौर से देखिए, ये क्या है, प्रतिबिंब है। तो प्रतिबिंब से दर्पण के ध्रुव तक की जो दूरी होती है उसे हम बी से डिनोट करते हैं। तो ये चीज़ हमने यहाँ से बी से डिनोट कर ली, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, वस्तु रखी हुई है, तो वस्तु और दर्पण के बीच की दूरी को हम बोलते हैं यू, तो इसको हमने यहाँ पर इस तरीके से मेंशन कर लिया। तो ये सारी हमारी दूरियाँ हो गई। अब इसमें जो बात ध्यान रखने वाली है वो ये ध्यान रखने वाली है कि ये सारी दूरियाँ क्या हैं, ये लेफ्ट हैंड साइड की हैं, तो ये सारी दूरियाँ क्या होंगी, ऋणात्मक होंगी। अब देखिए बच्चों, आगे के derivation में हमें क्या करना है, सबसे पहले इसके एंगल मेंशन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एंगल कौन-कौन से थे, अगर बात करें एंगल्स की तो देखिए यहाँ पर हमें कौन-कौन से एंगल गिवन है। यहाँ पर एंगल ए ओ पी, Angle A O P, A O P, अगर इस एंगल को देखोगे तो यहाँ पर एंगल जो है हमारे पास कितना है, अल्फा है। और एंगल ए आई पी ये कितना है, एंगल ए आई पी, ये जो एंगल है ये बीटा एंगल है हमारे पास, ठीक है बच्चों। अब देखिए अगला एंगल देखते हैं, एंगल ए सी पी, तो एंगल ए सी पी कितना है हमारे पास, ये है गामा एंगल। ये बात क्लियर है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ के एंगल की, तो देखिए ओ ए सी, अगर ओ ए सी की बात करें, एंगल ओ ए सी ये है आई, और एंगल आई ए सी की बात करें, आई ए सी की अगर बात करते हैं तो ये जो एंगल है ये है आर एंगल, ठीक है। इतनी कहानी हमें सभी को पता है। अब हमें सिंपली कैसे इसमें अप्लाई करना है तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए हमने एक चीज़ पढ़ी थी मैथमेटिक्स में कि कोई भी ट्रायंगल होता है और उसका एक बहिष्कोण अगर दिया हुआ है तो अगर ये वाला जो कोण होता है बहिष्कोण, ये यहाँ इसके सामने वाले कोणों के योग के बराबर होता है। ये कहानी हम पहले भी पढ़ चुके हैं, पिछले derivation में मैंने आपको बताया था, ठीक है, जब हमने किया था। तो अब मैं आपको फिर से बताता हूँ। अब देखिए अप्लाई कैसे करेंगे। अब मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, सबसे पहले एक ट्रायंगल ले रहे हैं, ट्रायंगल ओ ए सी। तो देखिए ट्रायंगल क्या है, ओ ए सी, मतलब ये वाला ट्रायंगल है। तो इसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देखिए बहिष्कोण कौन है, गामा का बहिष्कोण है। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ट्रायंगल ओ ए सी में। अब ओ ए सी में अगर देखोगे तो बहिष्कोण कौन है, गामा है। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ gamma equals to alpha plus I, ये लिख सकता हूँ ना। देखिए आई एंगल है यहाँ पर, और यहाँ से मैं आई की भी वैल्यू निकाल सकता हूँ। अगर आई की वैल्यू निकालूंगा तो अल्फा इस साइड में आएगा, तो गामा माइनस अल्फा, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर वन कह देता हूँ मैं इसे, ठीक है। ऐसी सेम मैं क्या कर रहा हूँ, दूसरा एंगल निकाल रहा हूँ, आई ए सी, ये वाला त्रिभुज ले रहा हूँ, ठीक है। तो ट्रायंगल आई ए सी में, इसमें अगर देखूंगा तो हमें जो मिलेगा वो मिलेगा gamma equals to beta plus R, यही मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए बीटा प्लस आर, और यहाँ से अगर मैं आर की वैल्यू निकालूं तो हमें मिल जाएगा गामा माइनस बीटा, यानी इक्वेशन नंबर दो। यहाँ से हमें आई और आर की वैल्यू एकदम मिल चुकी है। अब हमें बात करनी है आगे की। अब आगे की बात करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए एक नियम पढ़ा था हमने, किसका, स्नेल का नियम, स्नेल का नियम। अब स्नेल के नियम में हमने क्या पढ़ा था कि साइन I upon sine R equals to N two upon N one, ये पढ़ा था। तो हमने क्या किया है यहाँ पर देखिए, इतना तो हमें क्लियर है, ठीक है, यहाँ तक कहानी पूरी क्लियर है। अब मैं आपको आगे की कहानी बताता हूँ, इसको बोल देते हैं इक्वेशन नंबर तीन, ठीक है। अब देखिए आगे की कहानी मैं बताता हूँ आपको, इसको थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ ताकि आपको पूरा ठीक से दिखाई दे। ये देखिए अब आगे की कहानी बताता हूँ। अब देखिए बच्चों यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है, समझने वाली ये है कि जो आपके आई है और आर है, अल्फ़ा है, बीटा है और गामा है, ये सारे के सारे जो एंगल हैं, पांचों एंगल, ये बहुत छोटे एंगल हैं। क्यों? क्योंकि बच्चों ये जो ए एम जो है ये बहुत क्लोज में है, यानी जो एम पी है ये बहुत छोटा सा एक दूरी है, एक सूक्ष्म दूरी है, ठीक है, ये बहुत पास की दूरी है, इसलिए तो ये सारे जो एंगल हैं बहुत छोटे हैं। और जब एंगल छोटे होंगे तो यहाँ पर लिख लेता हूँ मैं एक बार, चूँकि angle I, angle R, angle alpha, angle beta तथा एंगल गामा बहुत छोटे हैं, इसलिए, इसलिए क्या होगा, देखिए बच्चों, इसलिए साइन आई की जो वैल्यू होगी वो आई के बराबर हो जाएगी और साइन आर की जो वैल्यू होगी वो आर के बराबर हो जाएगी, ठीक है, ये कहानी होगी। और दूसरी बात, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, ये एंगल जो है बहुत छोटे हैं, तो ये जो दूरी है ना, ये भी एक सूक्ष्म दूरी है ए एम, और ये जो होगी ये बिल्कुल आप मान के चलिए ये जो ए एम है ये कहीं यहाँ पर है, बिल्कुल नज़दीक में पॉइंट है, बिल्कुल पी के पास में, ठीक है। तो हम जो है इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पर देखिए ये जो सी एम वाली जो दूरी है ना, इसको हम लिख सकते हैं C M equals to C P, या फिर I am जो दूरी है ना, ये वाली I M equals to M, sorry I M जो इक्वल्स टू है वो कि, किसके इक्वल्स हो, सक, हो सकता है, I P के इक्वल, ठीक है। और दूसरा ओ एम जो है वो भी किसके इक्वल हो सकता है, वो हो जाएगा आपके ओ पी के इक्वल, ठीक है। तो ये कहानी आपकी रहेगी इसमें। अब देखिए आगे की कहानी आपको बताता हूँ। अब आगे आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर sine I equals to sine R हो गया और इक्वेशन नंबर तीन हो गई। तो एक काम करते हैं, साइन आई बा साइन आर के मान समीकरण तीन में रखने पर, ठीक है, इसमें रख देते हैं समीकरण तीन में। अब इस समीकरण तीन में अगर इसके मान रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखो अब आगे की बात बताता हूँ। देखिए जैसे ही हम इसमें मान रखेंगे तो देखिए साइन आई इक्वल्स टू कितना रखना, आई रखना है, तो ये हो जाएगा I upon R equals to N two upon N one, ठीक है। और इसको थोड़ा सॉल्यूशन अगर देते हैं, थोड़ा सा और सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एन वन, ठीक है, I equals to N two R, ये कहानी मिल गई। अब हम क्या कर सकते हैं, आई और आर की वैल्यू हम ऑलरेडी यहाँ पर निकाल चुके हैं, आई और आर की, तो इसको हम यहाँ पर पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम आई और आर की वैल्यू रखते हैं तो क्या वैल्यू मिलेगी हमें, देखिए ये हो जाएगा एन वन, आई की वैल्यू कितनी है, गामा माइनस अल्फा बराबर एन टू, आर की वैल्यू कितनी है, गामा माइनस बीटा। तो ये कहानी हमको मिल गई। और अब देखिए इसको बोल देते हैं क्वेश्चन नंबर चार। तो ये कहानी हमें समझ में आ गई। अब देखिए बच्चों आगे क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। वही प्रोसेस करनी है जो हमने यहाँ पर लिखा था। हमने पहले भी लिखा था ना कि चूंकि एंगल अल्फा एंगल बीटा बा एंगल गामा बहुत छोटे हैं और ए एम बराबर एच है, जो कि बहुत छोटा मान है, ठीक है। अतः ये क्या हो सकता है, देखिए अब अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू निकालने के लिए हमने यहाँ पर क्या माना था, sine I equals to I माना था जब ये छोटे थे। तो ऐसे ही हम क्या मान सकते हैं, देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में छह रेशियो हो गए, sine cos tan cosec sec, तो ये सारे जो रेशियोज हैं इनमें से कोई सा भी यहाँ पर रेशियोज का यूज़ कर सकते हो। लेकिन रेशियोज को यूज़ करने से पहले हमें एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि यहाँ पर जो साइन था तो हमने साइन यूज़ कर रखा था, लेकिन हम आगे की प्रोसेस में क्या यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पर जिससे हमें फ़ायदा होगा उसको हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब देखिए किससे फ़ायदा होगा, साइन से फ़ायदा होगा, टेन से फ़ायदा होगा, कॉस से होगा, किससे होगा। देखिए यहाँ पर सिंपली हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था क्या, लाल बटे कक्का, ये कहानी हमने पढ़ी थी, ठीक है। अब लाल बटे कक्का में हमने एक टेन पढ़ा था कि टेन बराबर क्या होता है, लंब बटे आधार। तो आप गौर से देखो यहाँ पर लंब ये है किसी भी ट्रायंगल में अगर लोगे इन तीनों में से, चाहे ये हो चाहे ये हो, तो तीनों में ट्रायंगल में लंब ये हो जाएगा और आधार ये नीचे का बेस हो जाएगा, ठीक है। ये क्लियर है कहानी। अब यहाँ पर देखिए और कोई चीज़ लेते हो तो वहाँ पर कर्ण की वैल्यू लगानी पड़ सकती है, आधार की वैल्यू लगानी पड़ सकती है, तो भैया वहाँ पर दिक्कत आएगी। तो यहाँ पर एच और आर की वैल्यू हमें पता है, इसलिए हम लोग यहाँ पर टेन का यूज़ करेंगे। तो जैसे वहाँ पर हमने लिखा था कि साइन आई इक्वल्स टू इतना, sine R equals to R, तो भैया ऐसे ही हम यहाँ पर क्या लिखेंगे अल्फा और बीटा के लिए। यहाँ पर हम लिख रहे हैं tan alpha equals to alpha, tan beta equals to beta and tan gamma equals to gamma. तो ये जो मान है हम अब उठा के इक्वेशन वन में रख देंगे, सॉरी इक्वेशन नंबर फोर में रख देंगे। तो यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं आ, समीकरण चार में मान रखने पर। अब इसमें अगर हम मान रखते हैं तो यहाँ पर देखो क्या मिलेगा, N one equals to tan gamma minus tan alpha equals to N two tan gamma minus tan beta. ये कहानी क्लियर है यहाँ तक की, ठीक है, यहाँ तक पूरा आ गया क्लियर तरीके से। अब इसको बोल देते हैं इक्वेशन नंबर फाइव। ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर फाइव। अब इक्वेशन नंबर फाइव को करने के बाद हमें क्या करना है मैं आपको बताता हूँ अच्छे से। अब देखिए इसको थोड़ा मैं आ, कर देता हूँ यहाँ पर साइड, ठीक है। अब देखिए आगे की कहानी। अब हमें क्या निकालने होंगे, टेन अल्फा, टेन बीटा और टेन गामा के मान निकालने होंगे। टेन अल्फा, बीटा और गामा के मान निकालने के बाद इस इक्वेशन नंबर फाइव में हम मान रख देंगे और हमारा आगे का derivation हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर ये है डायग्राम और इस डायग्राम की मदद से हमें निकालने पड़ेंगे टेन अल्फा और टेन बीटा और टेन गामा के मान। तो यहाँ पर लिख रहा हूँ चूँकि टेन अल्फा ऐसे लिख लेते हैं, थोड़ा सा अच्छा रहेगा। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ ट्रायंगल, ठीक है, ताकि आराम से आपको क्लियर समझ में आ जाए। मैं डायरेक्ट लिख देता तो समझ नहीं आता, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले एक काम करते हैं, ये जो ट्रायंगल ओ ए एम दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, ट्रायंगल ओ ए एम ये जो है इसमें देखते हैं, इसमें अगर टेन की वैल्यू आप लगाओगे, टेन अल्फा की वैल्यू लगाओगे, ये अल्फा दे रखा है ना एंगल, तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे हमने टेंथ क्लास में लाल बटे कक्का पढ़ा था, तो इसमें जब लाल बटे कक्का पढ़ा था तो टेन की जो वैल्यू होती थी लंब बटे आधार होती थी, ठीक है। तो यहाँ पर लंब बटे आधार लगाएंगे तो लंब कौन होगा इस ओ ए एम ट्रायंगल में, लंब ये होगा ए एम, अपॉन और आधार क्या होगा, ओ एम, ठीक है, ये बात क्लियर है। और ए एम की वैल्यू कितनी है, एच है, और ओ एम की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ओ एम, ओ एम हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। यहाँ पर देखिए ओ एम बराबर था ओ पी, ठीक है, तो यहाँ पर हम ओ पी रख सकते हैं, यहाँ मैंने ओ पी रख दिया। ऐसे ही मैं अब बात करता हूँ ट्रायंगल, ये वाला है जो ट्रायंगल है हमारे पास आई ए एम वाला, आई ए एम। अब इसमें हम निकालेंगे टेन बीटा की वैल्यू। अब इसमें भी क्या हो जाएगा, लंब बटे आधार, यानी A M upon I M, और I am किसके इक्वल था, I P के इक्वल था, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं एच अपॉन I P, ये क्लियर है। अब देखिए ट्रायंगल, लास्ट वाला ट्रायंगल बचा है छोटा वाला ए आई सी ए या सी ए एम ए। अब इसमें अगर देखेंगे तो फिर से वही कहानी, कौन सी ट्रायंगल गामा, मतलब tan gamma equals to A M upon और सी एम, जो कि बराबर होगा आपके किसके, सी पी के। ये बात समझ में आ गई क्लियर, ये पूरी कहानी क्लियर है, ठीक है। तो यहाँ तक हमें वैल्यू समझ में सारी आ गई हैं। अब हमें क्या करना है, इन टेन अल्फा, टेन बीटा और टेन गामा की वैल्यू को उठा के इक्वेशन नंबर फाइव में रख देना है। तो यहाँ पर रख रहा हूँ मैं टेन अल्फा टेन बीटा बा टेन गामा का मान आ, समीकरण पाँच में इसमें रखते हैं, ठीक है। अब इसमें अगर हम रखेंगे तो देखिए हमारे पास जो इक्वेशन थी वो क्या थी, ये थी एन वन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ एन वन और टेन गामा की जगह पे क्या रख सकते हैं, ये जो हमने निकाला एच अपॉन पी सी, ये जो हमने निकाला था H upon P C tan gamma की वैल्यू, तो यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं एच अपॉन सी पी या फिर पी सी, बात एक ही है, ठीक है। फिर माइनस, फिर टेन, टेन अल्फा की जगह पे क्या था, देखिए टेन अल्फा का मान जो हमने निकाला था यहाँ पर निकाला था एच अपॉन ओ पी, तो यहाँ पर लिख रहा हूँ मैं एच अपॉन पी ओ, बात एक ही है, कोई दिक्कत नहीं है। और एन टू बराबर, मतलब एन टू के बाद क्या था ब्रैकेट में, टेन गामा था, टेन गामा की वैल्यू हमने निकाली थी एच अपॉन पी सी, और ऐसी टेन बीटा की जो वैल्यू हमने निकाली थी वो थी एच अपॉन आई पी यानी पी आई, ठीक है। ये हमने यहाँ पर लिख लिया। अब देखिए ये पूरी कहानी हमारी आ गई है। अब इसे सॉल्व करना रह गया केवल, अब इसे फटाफट से सॉल्व कर लेते हैं, फिर हमारा derivation हो जाएगा, ठीक है। दो स्टेप और बचे हैं, derivation पूरा ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एच कॉमन आ सकता है, तो मैं यहाँ पर एच कॉमन ले रहा हूँ, H N one one upon P C minus one upon P O equals to N two H one upon P C minus one upon P I. ये कहानी क्लियर है, एच से एच कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या रखने है, पी सी, पी ओ और पी आई की वैल्यूज़ रखनी है, उठा के मान रखने हैं। अब देखिए यहाँ से मैं बताता हूँ आपको कहाँ से क्या-क्या वैल्यूज़ थी। अब यहाँ पर देखिए, अगर मैं बात करूँ पी सी की तो ये था आर के इक्वल, और I P की वाल बात करूँ तो ये था बी के इक्वल, और अगर बात करूँ ओ पी यानी पी ओ की तो ये था यू के इक्वल, ठीक है। तो ये कहानी थी। अब यहाँ पर भी एक चीज़ समझने वाली ये है कि अगर आप चिन्ह परिपाटी देखोगे इस, अ, गोलीय पृष्ठ की, तो ये सारी दूरियाँ क्या है, लेफ्ट हैंड में है। तो लेफ्ट हैंड की सारी दूरियाँ क्या होंगी, नेगेटिव होंगी, यानी सारी दूरियाँ यहाँ पर नेगेटिव मेंशन करेंगे हम लोग, ठीक है। तो अब ये देखिए यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ, चूँकि, अ, P C equal minus R और पी ओ इक्वल्स टू आपका है minus U and P I equals to आपका है माइनस we. तो ये सारी दूरियाँ हम फिर से पुट कर देते हैं। अब इसमें अगर वैल्यू लगाएंगे तो ये हो जाएगा N one, one upon P C की वैल्यू कितनी है, माइनस आर, क्लियर है, और पी ओ की वैल्यू है माइनस you, clear है, और बराबर N two one upon P C, P C की वैल्यू कितनी है, माइनस are, सही है, और, आ, एच, आ, ये कितनी थी, वन अपॉन पी आई, यानी पी आई की वैल्यू कितनी है, माइनस बी। तो अब देखो यहाँ पर क्या होगा, एन वन ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, तो इस प्लस वाली टर्म को मैं पहले लिख लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ one upon U minus one upon R, ठीक है, एन टू सेम ऐसी माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो one upon B minus one upon R, ऐसे लिख लिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। अब देखो आगे की कहानी क्या होती है। अब यहाँ आगे जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए एन के अंदर मल्टीप्लाई करा देता हूँ, तो ये हो जाएगा N one upon U minus N one upon R, ठीक है, ये हो जाएगा आर और equals to N two upon V, N two के अंदर मल्टी कराएंगे तो, और एन टू अपॉन आर। अब एक काम करते हैं, आर आर वाली जो टर्म है इनको एक साथ ले लेते हैं, ठीक है। अब इनको एक साथ लेंगे तो क्या होगा, देखिए एन वन और एन टू एक साथ आ जाएंगे, तो इनको मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर N one upon U minus N two upon V, ये क्लियर है। और इस, इसको मैं इस साइड लेके आता हूँ तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये हो जाएगा N one upon R minus N two upon R, ये कहानी हो गई। अब देखिए इसमें तो हम एलसीएम ले नहीं सकते, ठीक है, तो u minus N two upon V, इसको ऐसे ही लिख लो। यहाँ पर हम आर एलसीएम लेके इसको सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा N one minus N two. तो यहाँ पर ये आपकी इक्वेशन निकल के आई है आपके derivation की, ठीक है। ये आपका derivation है जिसे आप इस तरीके से कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको पूरा derivation ही करना है और I hope आपको बहुत अच्छे से ये पूरा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। और अगर आपको थोड़ा आपके इसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है, जैसे यहाँ पर क्या हो रहा है ना, जैसे उल्टे आ रहे हैं, एन टू आपकी बुक से मैच नहीं कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, माइनस से इसमें पूरे में मल्टीप्लाई करा देना। जैसे ही आप माइनस से पूरे उसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका आंसर जो होगा बुक से भी मैच हो जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको अगर आंसर मैच नहीं हो रहा है, ठीक है, बुक से, तो आप क्या कर सकते हैं, माइनस वन से गुणा करने पर, ठीक है, गुणा करेंगे तो क्या होगा, देखिए अब मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा, जो पॉजिटिव था वो नेगेटिव हो जाएगा और जो नेगेटिव था वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो N two upon V minus N one upon U equals to ये हो जाएगा N two minus N one upon R. तो अब जो है आपके जो बुक है इससे भी आपका आंसर मैच हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरा derivation कर सकते हैं और I hope आपको बहुत अच्छे से ये derivation क्लियर हो गया होगा।